हालो एब्रिवान तो आज को लोग करने वाले हैं तीयस कुरेवाल की बुक चैप्टर कौन सा है अकाउंटिंग पॉर नाट पॉर प्रॉपिट ऑगनाईजिशन ठीक है उसको प्वेश्चिन इम्बर पाई प्लास लिक्षिर में वने सीखा था कि रिसीट इन पेमेंट नटर को क्या होता है कि जो केश आया है में होगा और जो केश गया है में इतना ही से अकाउंटके घ्या रपनाहें हमें कोई लॉजिक नहीं लगाना है कि capital nature का expenditure है या revenue nature का expenditure है या income है ठीक है चाहे वो बड़ा कर्चा हो चाहे चोटा कर्चा हो चाहे पिछले साल का हो अगले साल में हो अगर इस साल किया हुआ है तो हम यहां पर इसमें इस account में उसको एंटर करेंगे ठीक है तो question number 5 कर रहे हम लॉग आज last lecture में मेरे पास पुरानी कुक्ती आज it's totally updated new edition so page number is 1.60 जो latest edition है उस book का page number is 1.60 okay question number 5 है यह इतमें आपको receipt and payment account बनाना है not sports club का ठीक है तो अब देखना शुरू करते हैं सबसे फेले दिया है opening balance opening balance ओ obviously इस साइड में होता है ठीक है अच्छे यह debit side है और यह credit side भी है receipt payment रितने का यह मतलब नहीं कि debit credit नहीं है यह debit side है और यह credit side ही है ठीक है तो opening balance cash and bank दोनों किया हुआ है 50,000 और 60,000 so 50,000 and 60,000 total amount 1,10,000 ठीक है then subscription received अब तीन अलग-अलग years के subscription मिले हैं subscription received तीन different years के subscription है यहाँ पर and 8,000 तो total subscription कितना हो गया 152,000 ठीक है subscription आता है club है club में subscription लोग लेते हैं तो club में पैसा आता है ठीक है तो यह case side में लाएगा receipt side में जाएगा then furniture purchase तो furniture खरीदा है अब चाहे आप चाहे आप furniture खरीद लो चाहे बेंडिक खरीद लो चाहे कुछ भी खरीद लो पैसा अगया मतलब खर्चा अब गई यहां पर आम यह बिलकुल नहीं देखना है कि फर्णीश तो क्या यहां पर आपका जो payment हुआ है वो payment हुआ है मतला पैसा गया है और यहां पर entry होगी उसकी then general donations club है club पर donations मिलते है receipt होता है ठीक है इन लोगों को donation मिलेंगे तो यह receipt side में आएगा okay so general donations है 20,000 donation for tournament है donation for tournament है 40,000 and donation for pavilion है 50,000 donation for pavilion 50,000 ठीक यह लगा अगर जोद्य से उनको donation मिल नहीं है तो यह receipt item है receipt है तो receipt side में जाएगा ठीक है next is charity given charity उन्होंने किया है तो payment हो गया है पैसा दिया है ठीक है तो charity 10,000 match expensive अब club है sports club है तो sports club है तो कुछ नो कुछ match करवाते रहते होंगे अब match करवाएंगे तो कुछ खर्चा भी आएगा तो उसका जो खर्चा है वो है 30,000 ठीक है खर्चे सारे उधर लेखेंगे रिसीट सारे इधर लेखेंगे salaries to coaches जो coach है जो बच्चों को match की training देते हैं उन्हे salaries भी दी जाती है तो उनकी जो salary हो गई वो भी expenses पेमिंट है payment में जाएगा ओके honorarium 4,000 honorarium अभी match करवाया है तो किसी लगी से special person को बिलाया होगा guest के दौर पर तो उसको honorarium दिया होगा ठीक है that is 4,000 12% investment purchase investment खरीडा है है na investment किया है आपने अगर building खरीडा या कुछ भी normal mutual fund में invest किया ठीक है तो mutual fund में invest किया तो पहले तो पैसा जाता है ना बाद में interest आना शुरू होता है ना बाद में उसका extra पैसा मलता है लेकिन पहले तो पैसा जाता है खरीडने पे तो जब पैसा गया तो हम उसे payment side में ही लिखेंगे ठीक है तो यह है 60,000 investment खरीडा 60,000 का then entrance fees club में entrance fees जाएगी या आएगी club में entrance fees receipt होगी आपने club को रखा है लोग उसमें entry करेंगे तो fees दे के entry करेंगे तो आपके लिए वो क्या हो गया income हो गया वहाँ पर पैसा आया है तो this is entrance fees ओके इंकम हो जाएगा यह 4000 interest on 12% investment जो यह investment किया था उसमें interest मिला है अब यहां पर यह खर्चा था लेकिन जो interest मिला है वो क्या है वो income है तो receipt side में आ जाएगा ठीके जो interest आया है वो तो income हो गया ना यह खर्चा था तो payment side में चला गया और यह interest मिला है तो receipt side में आ जाएगा 6000 okay sports equipment purchase अब भी खरीडा है तो पैसे तो गाई है तो payment में डाल देंगे okay sports equipment purchase 50,000 closing balance लिया वाएगा closing balance इस तरफ आएगा इस तरफ क्यों आएगा अगर cash जादा है अगर cash जादा है अगर मतलब आपकी income जादा जनुरी यह होता है ना कि आता है पैसे जादा और जाता है कम यह ना cash in hand and cash at bank तो cash in hand जो है वो हाथ में जो पैसा है वो तो मालूम है वो इदो ने बता दिया कि इतना रुपय भी है हमारे पास ठीक है लेकिन जो cash at bank है bank में जो पैसा है उस पर लगा दिया question लाग ठीक है तो यह आपको निकालना है कैसे निकलेगा जैसे सारा balance निकालते हैं ऐसी निकलेगा है न अभी तक इतना सारा net profit निकालते आए हैं दुनिया भरगा balance निकालते हैं यह भी निकल जाएगा तो अब क्या करेंगे भाई हम पहरे total करेंगे debit side का total करेंगे तो debit side का total is coming 3,82,000 करके check कर लो आप लो 3,82,000 ठीक है this is debit side का total अब जब इससे आप credit side के total को minus करोगे देखो debit का total आ रहा है 3,82,000 and credit card 3,1,1,600 ठीक है यह credit side का total आ रहा है अब debit से credit का minus करोगे ठीक है 70,400 यह जो balance हाया यह आपका क्या होगा यह पैसा आपका bank में पढ़ा है closing balance पूरा पता होना चाहिए ठीक है आपको यह पता है कि cash in hand कितना है यह बोला गया है पता लगाओ कि cash at bank कितना है तो जब final balance निकलेगा वह तो cash at bank है ना तो 70,400 is your cash at bank ठीक है और total तो वही आएगा जो इधर आया है टोटल सेम होगा ठीक है समझ आगी बार तो हमें simply क्या find out करना है कि receipt side में क्या क्या आएगा payment side में क्या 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 आएगा बस इतना ध्याज रखना है कि subscription, donation, entrance fee यह सब receipt होता है किसी भी NGO's में, club में, इन सब जगह पर यह सब income है ठीक है क्योंकि हम generally क्या होता है, entrance fee रेखा तो ऐसा लगता है कि fee है हमने खर्चा क्या होगा बट ऐसा नहीं है ठीक है तो यह सारे receipt side और यह payment side receipt payment account बहुत ही simple है आपको कुछ भी demand नहीं लागाना है जैसे यहां पर 3 साल का subscription दिया था तो हमें बिल्कुल ही लेखना है कि हम सिर्फ current year का subscription डाले receipt और payment account पर हमें यह नहीं लेखना है जब हम आगे income expenditure बनाएंगे उसमें लेखना है उसमें focus करना है कि current year का ही डालना है लेकिन अभी यहां पर अगर यह तीनों साल का subscription अभी आ गया है तो हम अभी डालेंगे वही इस साल आया है तो इस साल डालेंगे चाहे वो पिछले 5 साल का हो कभी कभी हो ओके furniture purchase करो bedding purchase करो कुछ भी खरीदो वो payment में ही आएगा हम यह नहीं दिमाग लगाना है कि asset खरीद लिया तो asset को अगर payment बानेंगे तो loss आजाएगा यह सब हम clubs में या NGO's में not for profit organization में हम यह सब नहीं दिमाग लगाते हैं इसी तो payment बनाते हैं simple यह पता करते कि cash कितना बचा है या cash जा बचा ना गया है इसमें भी हमें कुछ cash transactions की detail दी है और उसके basis पे हमें बनाना है receipt and payment account ठीक है हमें क्या बनाना है receipt and payment account किसका good health club का good health club का okay हमें receipt and payment account मराना चलो शुरू हो जाते हैं सबसे पहले opening balance लिया है cash and bank so cash is 70,000 and bank is 3 lakh so final amount is 3 lakh 70,000 यह opening balance है then subscription received यहां पर की अलग अलग यह के subscription लिए रहे है subscription received यह तीन साल के subscription है भाई 2016, 17, 17, 18, 18, 19 ठीक तीन साल के subscription है 40,000, 3,75,000 and 20,000 तो यह तीन साल के subscription को total कर लो 4,35,000 okay then donation for gym donation जो है health club है donation आया होगा ना इनके लिए receipt है ना तो donation for gym is receipt signed okay 1,64,000 okay then admission fees भाई लोग जब health club में admission लेने आएंगे तो वो fees देंगे ना तो लोगों का खर्चा है ना club का तो income है तो club के लिए कहा हो जाएगा receipt side में ठीक है 14,000 life membership fee 45,000 जोने लोग कुछ लोग ऐसे हैं जिनको life membership चाहिए कि मुझे जीवन भर इसी health club में आना है तो मुझे एक बार में life membership fee दे दू क्या होता है कुछ भूष दिसकाउंट होता है कुछ स्पेशल offers होते हैं तो लोगों ने सच अभी एक बार में ही हम life membership ले ले लेते हैं ठीक है तो life membership ले ले लोगों किता रुपर देके 45,000 देके तो यह लोगों ने पैसे दिये हैं club के पास पैसे आए है club का income है receipt side में आएगा ठीक है wages and salaries wages and salaries to club को भी देना पड़ेगा ना जो employee staff कर रहे होंगे उनको wages and salaries दिया होगा ना यह तो खर्चा है ठीक है wages भी ना लेंगे club वाले so this is 55,000 okay then locker rent locker rent is 11,000 locker rent के अभी खर्चा है क्या है rent देख्टे लग रहे है कि खर्चा है ना but यह club है club में जो आएगा कुछ समान लेकर आएगा ठीक है मान लो उसके बन बहुत सारे समान है तो club में offer कर दिया कि यह हमारा locker है आप इसको use कर सकते हैं अपने समान को safe रखो तो इसका आप रेंट पे कर दिया करो तो वह locker rent है तो वह club के लिए income हो गया है ना ठीक वैसे यह से स्कूल में स्कूल वाले बोलते हैं भाई कि आप कॉपी भी एंसे ले लो बुक्स भी एंसे ले लो सब कुछ ले लो तो वह स्कूल के लिए अब किया है इंकम है तो इस प्लब नहीं अगर इंवेस्ट किया है तो पैसा दिया होगा ठीक है भले उसके बद्रे बाद में इंट्रेस्ट मिले लेकिन फिलावर तो पैसा दिया है ठीक है ताट इस टूलाग कॉर्टी थाउज़ड अल्रै दें है जरनल तो जो है जरनल थे वह है इसको आपको हमेशा इससे समझना है है जरनल रखने पड़ेंगे आएंगे लोग देखेंगे जरनल ना तो क्या होगा वह जरनल का पर उनका खर्चा होगा इस लिए जरनल का पेमिंट साइड में आएगा ठीक है इनके पास अगर जरनल जरनल सकते हैं पबलिश होते हैं उसमें खर्चा होगा इनका तो हैस जरनल जरनल इस 5,000 थे स्टेशनरी प्रेशनरी पी घर्चा है बीशिक स्टेशनरी तो कहीं पी पी काहल के लिए चाहिए होता है ना तो स्टेशनरी इस ऑलसो है या लिए इक्सेंस आं स्टेशनरी इस 12,500 थे अब देना पड़ रहा है तो मतलब पेमिंट हो रहा है तो इसका मतलब पेमिंट हो रहा है दुरिया बर ये लोगों को मैंजीन भेज रहे हम कोरियर करके अपना प्रमोशन करने के लिए कि भाई प्रमोशन के लिए नहीं लेकिन जो आपके मेंबर्स है दिन्होंने मेंबर्शिप ले रखी है उनको आपको उस चीज़े भेजनी हो दीना कोरियर से तो उसके भी है अख्सें अघ्र। अल्रै आँं अमांट इस 9570 अफ्टी फैर मशीन री पर्चेसर है तो कुछ थाएट लियर लिए प्रेद मिल टाईप जिन का सामान शुछ खरीद लिया तो वो पर्चेस किया तो पैसे दिए पैसे दिये तो payment हो गया 38,000 ओके then sale of old newspaper कुछ पुराने रद्दी न्यूस पेपर से सबके धर में बिखते हैं जब न्यूस पेपर बिखते हैं तो क्या होता है कबाडी वाला पैसे देखे जाता है तो वो जो न्यूस पेपर बेचा उसकी बदले में हेल्थ क्लब को पैसे मिले इसलिए क्या हुआ receipt हुआ है ना 300 interest and bank balance bank में जो पैसे बचा के रखे हैं हेल्थ क्लब में उस पे interest आता है किसी के पाद भी bank में अगर अच्छे amount में पैसे होते हैं तो bank उनको interest देती है तो वो क्या हो गया आपके पास वैसा आया तो income हो गया ठीक है receipt हो गया दो तीन question करनी के बाद आपको बिल्कुल सोचना नहीं पड़ेगा कि क्या receipt side में जा रहा है और क्या payment side में जा रहा है ठीक है बट यूआपको प्रैक्लिस लास्ट में दिया है cash in hand cash in hand कितना बचा भाई आप opening balance पता था हुमें तो जो last में cash in hand दिया है वो क्या होगा वो closing balance ही तो होगा ना opening balance और अलब से लिख रखा है उन्होंने तो कि cash in hand दिया है cash in hand है 43,000 तो जब cash in hand दिया तो अब हमें क्या निकालना होगा हमें निकालना होगा cash at bank ठीक है जो आपके पास cash था वो दब में बता दिया कितना है तो cash at bank आपको find out करना होगा ठीक टूटल करेंगे debit का टूटल करेंगे debit के टूटल से credit ती लूटल को माइनस करेंगे जो difference है ना that is your cash at bank ठीक है debit का टूटल इस 1 0 4 1 0 4 0 1 0 4 1 0 4 0 ठीक है देखो वह बहुत करोणों में तो नहीं पौँच गया 104,10,040 नहीं 10 लागे है 10,041,040 तो इस इस टूटल 10,041,040 अब यहां के टूटल से आप इस टूटल को इतनी टूटल को माइनस करोगे तो जो difference आएगा वह पैसा क्या है cash at bank है ठीक है तो difference जो आ रहा है उदर का टूटल आ रहा है पहली बार 4 1 0 6 3 0 यह आप चेकता लेना जो लोगी करें ग्रेडिट का टूटल आ रहा है 4 1 0 6 3 0 4,10,630 ठीक है यह आए उदर का टूटल और आपका जो बैलन्स आ रहा है बताब difference यह credit का टूटल ने difference नहीं है credit side का total बदाया मैं ओके और आप debit के टूटल से credit के टूटल को माइनस करोगे तो जो difference आएगा वो क्या हो गया cash at bank तो यह सा receipt in payment account काफी यह तक समझा गया होगा इसके बाद बाद में move करेंगे income expenditure account पे फिर पूरा एक साथ बनेगा receipt payment income expenditure लीजिए दाज़न शीट ओके